और सुरक्षा के दृष्टिकोण से हम हर जगह चौक चौराहे पर सीसीटीवी कैमरा लगवाएँगे। बिल्कुल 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 जगमग होगा और सुरहा जो है बिहार के तमाम शहरों में से एक एक होगा जो जो है जहाँ की बिल्कुल विशेष ढंग से लाइट का व्यवस्था हो, सीसीटीवी कैमरे का का व्यवस्था हो। तमाम लोगों से अपील करते हैं कि वो इस चुनावी महापर्व में आकर मतलब शिरकत करें और ज़्यादा से ज़्यादा मतदान करने की कोशिश करें।
नमस्कार, आप देख रहे हैं dtvbharat और मैं हूं आपके साथ शर्मिला चौहान। नवसृजित Surajgarha नगर परिषद क्षेत्र से उपसभापति पद के प्रबल सशक्त दावेदार मोहम्मद नजाम से dtvbharat के संवाददाता सरफराज आलम ने बातचीत की और इस दौरान मोहम्मद नजाम ने एक बड़ा ऐलान किया है। उन्होंने कहा है कि एक पुरानी मांग है अनुमंडल दिलाने की मांग, जो लगातार अनुमंडल की जो मांग है वो लगातार जो यहाँ के लोग हैं वो करते हैं। तो यदि हम उपसभापति बनते हैं तो कई ऐसी बड़ी मांगे हैं जो लगातार जनता के द्वारा की जा रही है, उन मांगों को हम पूर्ण अवश्य करेंगे। और कुछ क्या और क्या कुछ बड़ी घोषणाएं की हैं मोहम्मद नजाम ने, इस खास बातचीत में सुनिए।
हजारों बरस नरगिस रोती है अपनी बेनूरी पर, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा। इसी उपलक्ष्य, इसी उद्देश्य के साथ, इसी महत्वाकांक्षी योजना को लेकर लखीसराय जिले के नवसृजित Surajgarha नगर परिषद से उपसभापति पद के सबसे मजबूत, सशक्त व प्रबल प्रत्याशी मोहम्मद निजाम, जो जाने माने समाज सेवी हैं, नामांकन के बाद और चुनाव चिन्ह आवंटित होने के बाद पूरी तरह से चुनावी दंगल में कूद चुके हैं। मानिए जिस प्रकार जनता का जो लगाव, समर्पण और उत्साह मोहम्मद नजाम के प्रति जो देखने को मिल रहा है, ये काफी दिलचस्प है और उससे लग रहा है कि आने वाला जो 12 अक्टूबर का जो मतगणना होगा और 10 अक्टूबर में जो मतदान होगा, ये काफी चौंकाने वाले परिणाम हो सकते हैं Surajgarha नगर परिषद में। तो मेरी मौजूदगी है Surajgarha नगर परिषद का ये इलाका है। यहाँ पर मोहम्मद नजाम जो जाने माने समाज सेवी हैं और उपसभापति के सबसे सशक्त व प्रबल प्रत्याशी भी हैं, बात करते हैं उनसे। जनाब नजाम साहब, dtvbharat जो बिहार और देश का उभरता टीवी चैनल है, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप पूरे दम खम से चुनावी दंगल में कूद चुके हैं, कैसा अनुभूति महसूस कर रहे हैं?
हम तो बहुत अच्छा मतलब अनुभूति महसूस कर रहे हैं। चारों तरफ जनता का समर्थन और प्यार मिल रहा है। मुझे पूरा भरोसा और उम्मीद है कि इस बार जनता का प्यार रहा रहेगा ही और हम जीतेंगे। भारी मतों से हम जीत रहे हैं और जीतने के बाद हम जहाँ तक होगा विकास का कार्य करेंगे।
जो हर जगह जो जल जमाव का समस्या है, जल जमाव का समस्या हम दूर करेंगे, उसके लिए नाला निर्माण करवाएंगे। आवागमन के लिए जो मतलब सड़कें नहीं है, गलियाँ, गली का दिक्कत है, हम उसको पूरा करेंगे, सड़क बनवाएंगे, गली कूची बनवाएंगे। रोड जाम की समस्या से हम छुटकारा दिलवाएंगे। अलग से हम सब्जी मंडी का मतलब निर्माण करवाएंगे, मछली मंडी का करेंगे निर्माण, जिसमें मीट का भी कारोबारी रहेंगे। और हर तरफ खुशहाली हो, इसका हम काम करेंगे। विशेष करके जो है शहर को जगमग करने के लिए हम स्ट्रीट लाइट का इंतज़ाम करेंगे। और सुरक्षा के दृष्टिकोण से हम हर जगह चौक चौराहे पर सीसीटीवी कैमरा लगवाएंगे, जिससे कि लोग सुरक्षित रह सके, सुरक्षा का भी काम पूरा हो सके।
चलिए, ये बहुत बड़ा ऐलान है मोहम्मद नजाम का। सुरक्षा के दृष्टिकोण का मामला हो, चाहे शहर को जगमग करने का मामला हो, इनका स्पष्ट मानना है कि पूरे बिहार का सबसे टॉप शहर Surajgarha हो, यह उनका उद्देश्य है। दूसरा सवाल यह है मोहम्मद नजाम साहब कि आप अल्पसंख्यक समाज से आते हैं और Surajgarha नगर परिषद में अल्पसंख्यक समाज के लोगों की भी अच्छी खासी भागीदारी है, आबादी है, और अनुसूचित जाति की भी आबादी है, भागीदारी है। तो अगर मोहम्मद नजाम उपसभापति बन जाते हैं Surajgarha नगर परिषद का, तो आपका अनुसूचित जाति के प्रति और अल्पसंख्यकों के कल्याण और विकास के लिए आपका क्या विजन होगा, क्या रोड मैप होगा?
देखिए, सबसे पहले तो जब हम जीतेंगे तो सबको एक साथ लेकर चलेंगे, सबका विकास सबका साथ लेकर चलेंगे और सबके लिए बराबर रूप से काम करेंगे, चाहे वो अल्पसंख्यक हो, चाहे वो अनुसूचित जाति हो, बैकवर्ड हो, चाहे और जो भी मतलब अति पिछड़ा जाति हो या आदिवासी हो, हम सब के कल्याण के लिए समान रूप से काम करेंगे।
जी, तो लखीसराय जिले का ये Surajgarha प्रखंड, ये प्रखंड था पहले पूर्व में, अभी नवसृजित नगर परिषद का गठन हुआ है कुछ हिस्से का, लेकिन एक Surajgarha वासियों का चीर परिचित मांग है Surajgarha को अनुमंडल बनाने का। तो क्या ऐसा भरोसा देंगे आप उपसभापति बनने के बाद? अगर मोहम्मद नजाम उपसभापति बन जाते हैं तो Surajgarha को अनुमंडल दिलाने का दर्जा दिलाने में आपकी विशेष पहल होगी, आपका एक तरह से ये माने महत्वाकांक्षी योजना होगा आपका।
हम Surajgarha को सब डिवीजन बनाने के लिए भरपूर मतलब जो है मतलब प्रयास करेंगे, कोशिश करेंगे और इसके लिए संघर्षरत रहेंगे कि जहाँ तक हो सके जल्दी से जल्दी Surajgarha को सब डिवीजन बनाया जा सके और बनेगा Surajgarha सब डिवीजन।
जी जी। तो क्या मोहम्मद नजाम के नेतृत्व में उपसभापति बनने के बाद Surajgarha विकास की रोशनी से जगमग होगा।
बिल्कुल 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 जगमग होगा और सुरहा जो है बिहार के तमाम शहरों में से, से एक एक होगा जो जो है जहाँ की बिल्कुल विशेष ढंग से लाइट का व्यवस्था हो, सीसीटीवी कैमरे का का व्यवस्था हो, वो समुचित व्यवस्था वैसा होगा जो कि ये मतलब बिहार का एक अलग सा शहर दिखाई देगा और बिल्कुल चकाचौंध होगा लाइट से ये।
जी। तो हमारे साथ ये तो मोहम्मद नजाम हुए, उपसभापति के दावेदार हैं, प्रबल दावेदार हैं। अब हम बात करते हैं समाज सेवी मोहम्मद सोनू, जो मोहम्मद नजाम के सुपुत्र हैं और जाने माने समाज सेवी हैं, उनसे भी जानते हैं कि उनका क्या ओपिनियन है। ये बताइए कि Surajgarha नगर परिषद में युवाओं की अच्छी खासने के बाद युवाओं के लिए क्या विजन होगा आपका?
सबसे पहला जो है अभी मेरे हिसाब से तो मानिकपुर के एरिया में Surajgarha का, मानिकपुर थाना के एरिया में Surajgarha का कुछ क्षेत्र आ जाता है, जो कि सुरक्षा के दृष्टिकोण से मेरे हिसाब से सही नहीं है। उसके लिए पहल किया जाएगा मानिकपुर और जो उधर क्षेत्र का एरिया है उसको भी Surajgarha थाना से जोड़ा जाए, जिससे कि एक किलोमीटर का एरिया रह जाएगा सुरक्षा के दृष्टिकोण से महिलाओं के लिए खास करके, कि अगर कोई फ़ोन करे तो अगर Surajgarha थाना से तत्पर मतलब सुरक्षा उपलब्ध हो जाए। अभी है कि मतलब पाँच छः किलोमीटर और एक किलोमीटर के एरिया में बहुत डिफरेंस हो जाता है, उस विषय पर भी काम किया जाएगा। और कटिहार बस्ती में एक गौरी शंकर धाम मंदिर है, उसको और विकसित किया जाएगा कि मतलब Surajgarha का नाम रोशन हो। Surajgarha को गौरी शंकर मंदिर के नाम से अभी बहुत ज़्यादा जान पहचान मिला हुआ है, उस पर भी काम किया जाएगा कि इसका देश और राज्य के में पूरा Surajgarha प्रखंड गौरी शंकर मंदिर के नाम से प्रसिद्ध हो, वहाँ पर कुछ ऐसा व्यवस्था किया जाएगा। और यहाँ पर एक गौरी शंकर घाट भी है जो बहुत दूर दूर से मतलब यहाँ पर मतलब आते हैं मतलब दाह संस्कार के लिए, उसके लिए भी गौरी शंकर घाट का निर्माण कराया जाएगा। इसके लिए भी हम लोग मतलब कार्य करेंगे।
चलिए, तो अंत में एक सवाल करते हैं मोहम्मद नजाम से, जो प्रत्याशी है, ये बताइए dtvbharat को विदेशों में भी लोग देखते हैं, देश के विभिन्न हिस्सों में भी देखते हैं, और Surajgarha नगर परिषद के लोग देश के विभिन्न हिस्सों में भी अपना जीविकोपार्जन करते हैं, निवास करते हैं, विदेशों में भी रहते हैं, तो आप अपने मतदान के लिए, आप अपने मतदान के प्रति उन लोगों से आप क्या अपील करना चाहते हैं जो देश के विभिन्न हिस्सों में रह रहे हैं, विदेशों में रह रहे हैं?
हम तमाम लोगों से अपील करते हैं कि वो इस चुनावी महापर्व में आकर मतलब शिरकत करें और ज़्यादा से ज़्यादा मतदान करने की कोशिश करें।
चलिए, तो ये थे जाने माने समाज सेवी मोहम्मद नजाम, जो नवसृजित Surajgarha प्रखंड से इस बार बतौर समाज सेवक के रूप में उपसभापति पद के लिए अपना भाग आजमा रहे हैं और पूरे मजबूती के साथ चुनावी दंगल में कूद चुके हैं। और जिस कदर जनता का जो लगाव, स्नेह, प्यार मोहम्मद नजाम को मिल रहा है, उससे ऐसा लग रहा है कि इस बार Surajgarha नगर परिषद काफी चौंकाने वाला परिणाम देगा। और जैसा जो समर्थन देखने को मिल रहा है मोहम्मद नजाम के प्रति, उससे ये भी प्रतीत हो रहा है कि मोहम्मद नजाम उपसभापति के पद पर विराजमान होने के बिल्कुल करीब हैं। सरफराज आलम, dtvbharat, Surajgarha.